वो उनको मानने के लिए तैयार नहीं है, ये तो शाही कोई नहीं है।
हम्म।
आप मुझे कल को ये बताएंगे कि साइंस ने साबित किया है कि काली बिल्ली रास्ता काट दे तो नहुसत है, कौवा मुंडेर पे बैठे तो मेहमान के आने की नवीद है।
बिल्कुल बिल्कुल। हेलो सत श्री अकाल, आदाब, नमस्ते, welcome back to our channel Elahi Reaction।
हेलो फ्रेंड्स,
आज हम अपने चैनल पर लेके आए बहुत इंटरेस्टिंग वीडियो पे रिएक्शन जिसमें हम रिएक्ट करने वाले हैं astrology is fraud, engineer Muhammad Ali Mirza about astrology and इल्म नजूम। तो ये तो बहुत ही अच्छा टॉपिक है जिसमें हमें पता लग रहा है कि मतलब उन्होंने बोला है astrology is fraud, पर उसके आगे क्वेश्चन मार्क भी है कि क्या सच में astrology Fraud होती है। कई लोग जो है वो बहुत ज्यादा बिलीव करते हैं, कोई भी काम करने से पहले वो पहले मतलब अपने ये पूरा चक्र वगैरह सब कुछ, अ, नोट करते हैं, उसके हिसाब से सारे काम करते हैं, पर कई लोग उसमें बिलीव नहीं करते। अब जैसे जितने भी सिख लोग होते हैं, सिख लोग, अ, इसमें बिलीव नहीं करते, हम इसके अंदर बिल्कुल भी बिलीव नहीं करते। तो देखते हैं कि आज की वीडियो में अली मिर्जा जी क्या बताने वाले हैं, फिर हम इसके बारे में बात करेंगे।
अली मिर्जा जी हमेशा एक ऐसे टॉपिक के साथ वीडियो लेकर आते हैं जो ज़्यादातर टॉपिक जो है लोगों के जहन में होते हैं या फिर जिस टॉपिक के ऊपर आप ज़्यादातर देखेंगे लोग भ्रम में पड़े होते हैं। तो astrology एक ऐसा टॉपिक है जिसमें आई थिंक बहुत सारे लोग बिलीव करते हैं। मैं, क्योंकि पर्सनली मेरे जितने फ्रेंड्स हैं वो astrology में बहुत बिलीव करते हैं, तो वो हमेशा हर चीज़ जो है, आ, मुहूर्त को देखकर और इन सब चीज़ों पे ही ध्यान रखकर करते हैं। तो चलिए देखते हैं कि आज की इस वीडियो में अली मिर्जा जी का इस बारे में क्या कहना है। तो बिना किसी देरी के शुरू करते हैं आज की इस वीडियो को।
सर, astrology के ऊपर थोड़ी रोशनी डालें।
जरूर करें।
आजकल सोशल मीडिया भर गया है एस्ट्रोलॉजर से और लोगों के, बल्कि मेन स्ट्रीम मीडिया के ऊपर भी एस्ट्रोलॉजर्स आने लग पड़े हैं।
हम्म।
तो एस्ट्रोलॉजर से जब मैंने बात की तो वो कहते हैं कि ये एक साइंसी इल्म है, बिल्कुल उसी तरह से जैसे आप बारिश की प्रेडिक्शन लेते हैं, जैसे आजकल हामला ख़वातीन जो है वो अल्ट्रासाउंड से ये पता चलवा लेती हैं टेक्नोलॉजी के ज़रिए। तो ये बिल्कुल एक साइंटिफिक इल्म है, इसकी बुनियाद साइंटिफिक है, ना तो डिवाइन नॉलेज है ना ये जादू है। और फिर एक चीज़ से जो एक और चीज़ है वो उसमें एक सूरा का हवाला भी देते हैं, आ, उसकी पहली आयत जो है जिसमें कसम खाई गई है सियारों की, तो वो कहते हैं तो ये सब हकीकत है।
आजकल बहुत ज़्यादा एप्लीकेशंस बन गई हैं फ़ोन में।
अब आपका मौक़िफ़ इसके ऊपर चाहिए
सितारों की कसम खाने से अगर जी जी वन नजमी इज़ा हवा मा दल्ला साहिबुकुम व मा गवा, सूरतुन नज्म है।
थोड़ा नजम में, सॉरी सर। हाँ जी जी
इसके अलावा भी है। ये आपने जो इतना बड़ा पिंडोरा बॉक्स खोला है ना, इस पे मैंने हर एंगल से गुफ्तगू की है। इल्म नजूम लिखें, मेरी तफसीली वीडियोस खोलेंगी।
सर, आ, हाँ
अब मैं आपको रिबटल करता हूँ, अब आपके सवाल का जवाब। अच्छा, पहली बात यह है, साइंस के स्टूडेंट को कोई ये बता रहा है कि इल्म नजूम साइंस से ताल्लुक़ रखता है। मेरे भाई, दुनिया का कौन सा साइंटिस्ट है जो इल्म नजूम को साइंस कहता है?
सर, इल्म फल्कियात की बात हो रही है।
इल्म फल्कियात, इसको कौन सा दुनिया का साइंटिस्ट है जो इसे ये साइंस कहता है?
हाँ जी,
जिस फल्कियात की आप बात कर रहे हैं वो ये है कि निज़ाम शमसी में कितने सैयारे हैं, ठीक है जी, उनकी एंगुलर फ्रीक्वेंसी क्या है, वो कितने अरसे में सूरज के गिर्द अपना चक्कर मुकम्मल करते हैं, ये साइंस है। ये लोगों की मुस्तकबिल की प्रिडिक्शन, ये तो कोई साइंस नहीं है। साइंस तो इस इस तरह की सारी चीज़ों को जूते की नोक पर रख के परे फेंकती है। साइंस तो इसको तवहुमात कहती है। साइंस तो मजहब की जो परवर्टेड नेचर वाले अकायद हैं वो उनको मानने के लिए तैयार नहीं है। ये तो शाही कोई नहीं है।
हम्म।
आप मुझे कल को ये बताएंगे कि साइंस ने साबित किया है कि काली बिल्ली रास्ता काट दे तो नहुसत है, कौवा मुंडेर पे बैठे तो मेहमान के आने की नवीद है, और रात के वक्त झाड़ू देना ये नहुसत है।
बिल्कुल बिल्कुल।
साइंस तो इस तरह की चीज़ों को मानती नहीं। साइंस तो बिल्कुल इस नॉलेज को Fraud मानती है। कोई साइंस नहीं इसको मानती। जो आपने साइंस की बातें की वो साइंस में आती हैं। साइंस की बेसिक डेफिनेशन है the knowledge obtained through observations and experiments
एंड एक्सपेरिमेंट्स,
हम्म।
is known as science. मुशाहिदात और तजुर्बात से हासिल किया गया इल्म साइंस कहलाता है। और साइंस का इल्म वेरीफाई होता है। साइंस का इल्म ये है कि अगर दो रोटियां और दो रोटियां गिने ना तो चार ही आएंगी, दो घोड़े और दो घोड़े गिने तो चार घोड़े ही आएंगे। ये आप जितनी भी प्रोडक्ट्स के ऊपर इसको परफॉर्म करेंगे two plus two is equal to four ही आएगा। साइंस ये कहती है कि जो हमने चीज़ एस्टेब्लिश कर ली है फिजिकल फिनोमिना ऑफ नेचर की, वो हमेशा एक जैसा रिजल्ट देगी।
बात तो बहुत अच्छी कर रहा है।
अब इस एतबार से मुझे ये बताइए, जो लोग हाथों की लकीरों के जरिए ये बाकी चीज़ों के जरिए, इन्होंने तो किताबें भी लिख दी हैं, इनसे आप ये पूछेंगे डेफिनेट इल्म है, वो कहेंगे नहीं, क्योंकि उन्हें पता है कि दुनिया में कई मशहूर बंदे ऐसे हैं जिनके हाथों के ऊपर शोहरत की लाइन ही कोई नहीं मौजूद है।
जी जी।
लेकिन साइंस अगर इसे मानेगी ना, वो कहेगी ये हो ही नहीं सकता कि बंदा मशहूर हो और लाइन ना निकले।
हम्म।
क्यों? वो कहेगी आप दो घोड़े और दो घोड़े जमा करें चार घोड़े आएंगे, ये नहीं होंगे कि घोड़ों के केस में ये पांच बन जाए। साइंस ये कहती है कि एक अरब दफा भी आप उस चीज को रिपीट करेंगे रिजल्ट एक ही आएगा। तो ये साइंस कोई नहीं है। पहले तो ये अपने दिमाग से निकाल दें कोई साइंस नहीं है, ये एक तवहुमात का इल्म है, साइंस बिल्कुल इसे नहीं ऑन करती।
तो ये जितने भी एस्ट्रोलॉजर्स जो हैं, माहिर इल्म फल्कियात हैं, वो जो कहते हैं कि ये जो मदार के गिर्द चांद घूम रहा है और ये जो सियारों की मूवमेंट है, इस मूवमेंट से किसी भी इंसान के ट्रेट्स पता चलते हैं, क्योंकि उसमें उनके पैरामीटर्स हैं कि वो पैदाइश किस वक्त हुई, तो उस वक्त किस पोजीशन पे कौन कौन सा प्लानट है।
जी हाँ, हम्म, साइंस के से कोई ताल्लुक ही नहीं जनाब।
तो प्लानट की
ये एस्ट्रोनॉमी की फील्ड है, आप चले जाएं दुनिया की किसी किताब में मुझे दिखाएं कि वो इन, इन चीज़ों को डिस्कस करते हो।
प्लैनेट्स की पोजीशन से वो कहते हैं हम बता सकते हैं कि उस वक्त पैदा होने वाले शख्स की चले पर्सनालिटी ट्रेट्स क्या होंगे, फ्यूचर प्रेडिक्ट नहीं करते।
कोई लेना देना ही नहीं इस तरह के मामलात का। इसे साइंस ना कहे, साइंस तो मानती नहीं है। साइंस तो मैंने आपको बताया, साइंस कहती है कि आप जो मर्जी करें रिजल्ट वही निकलेगा।
हम्म।
तो ये हमें बता दें, तो बड़ा आसान हो गया मसला कि हमें ये एक साइंस के रूल्स है ना, साइंस के रूल्स हैं, ये हमें रूल बताएं कि ये रूल होगा उसका ये रिजल्ट निकलेगा। ये तो प्रिडिक्ट कर रहे होते हैं। प्रिडिक्शन साइंस प्रिडिक्ट नहीं करती, साइंस आपको डेफिनेट बताती है।
हाँ, ये तो बात करेक्ट।
लेकिन सर जिस जिस एग्जांपल को ये कोट करते हैं वेदर प्रेडिक्शन को, तो वो कहते हैं वहाँ पे भी तो प्रेडिक्शन में मार्जिन।
नहीं, प्रिडिक्शन नहीं है, बिल्कुल नहीं है। साइंस ने आज तक वेदर को प्रिडिक्ट नहीं किया। आपको किसने कह दिया?
सर जब आ रही होता है कि इत, इतने परसेंट चांसेस हैं बारिश के और कभी हो भी सकती है या पाँच परसेंट का मार्जिन भी।
मैं आपको अभी बताता हूं सरकार, मेरी जान हो आप, हाँ हाँ, तो साइंस जी वो क्यों देती है? वो कहती है डेफिनेट इल्म नहीं है। साइंस कहेगी जब तक बारिश नहीं ना होगी हम नहीं मानेंगे। यही तो साइंस की खूबी है। साइंस अटकल पच्चू नहीं चलाती है, वो प्रिडिक्शन कहते हैं उसे, साइंस नहीं कहते। वो ये कहते हैं कि जी हवाओं की ये रफ्तार है और ये बादल इस वक्त तक यहां पहुंच जाएंगे और बारिश होने के चांसेस हैं। डेफिनेट नहीं बता सकती। डेफिनेट तब होगी जब साइंस ये बताए कि आज सात जनवरी दो हज़ार चौबीस है ना, सात जनवरी दो हज़ार पच्चीस को बारिश होगी या नहीं। जाए साइंस से पूछें, वो कहेंगे नहीं होगी। वो कहेंगे आपने हमें ना सात जनवरी दो हज़ार पच्चीस से दो दिन पहले पूछना है, हम देखेंगे।
हम्म
तो ये तो कोई भी बता सकता है, ये कौन सा कमाल है।
हम्म
ये तो प्रेडिक्शन है,
पिंडी से झेलम का दो घंटे का सफर है। आप मुझे कहें कि जी मैं इंजीनियर साहब नौ बजे रवात से निकल पड़ूं, तो मुझे पता है कि इस सफर में आप एग्जैक्टली डेढ़ से पौने दो घंटे में मेरी अकेडमी पहुंच जाएंगे। तो आप इसे कहेंगे कि मैंने बहुत बड़ा कोई इल्म गैब वाला मामला हो गया। ये मेरी जो प्रेडिक्शन है वो उस बुनियाद के ऊपर है और ये डेफिनेट है कि रास्ते में कोई रश ना हुआ, रोड क्लियर हुई, यही कुछ होगा। और अगर ये सारी चीज़ें हैं, आप पचास दफ़ा भी गाड़ी पंक्चर किए बगैर, रश के बगैर रवात से झेलम आएंगे, हमेशा डेढ़ से पौने दो घंटे में ही पहुंचेंगे। ये नहीं होगा कि एक दफ़ा आप डेढ़ दिन में पहुंचे। ये जो करते हैं ना, जो ये आपके फल्कियात वाले, ये फल्कियात तो अभी बदनाम कर रहे हैं, वो तो इल्म ही हो रहा है। जाए फल्कियात वालों से पूछे, वो इनको मानते हैं कि ये कोई इल्म है दुनिया में? ये इल्म है ही नहीं। साइंस ना इसे कहें, ये एक सुपरस्टिशन किस्म का नॉलेज है, तवहुमात के ऊपर है, इसका कोई लेना देना नहीं। ये उसी तरीके से है जैसे मजहब के यहाँ तसव्वुफ का कंसेप्ट आ गया। आप मजहब वालों से पूछे वो कहेंगे सूफिया का कोई लेना देना नहीं है उस इल्हामी दीन के साथ जो किताब और सुन्नत की शक्ल में।
ओ।
बिल्कुल साइंस का कोई लेना देना नहीं इन लोगों के साथ, बिल्कुल झूठ बोलते हैं।
सर इसी के साथ कनेक्ट कर लें फिर उस चीज़ को कि माँ के पेट में क्या है और बारिश कब बरसेगी, तो वो
वो फिजिकल नॉलेज है, वो बिल्कुल ठीक है, डेफिनेट है, फिजिकल नॉलेज है जी।
अच्छा
ये साइंस आपको फिजिकल नॉलेज देती है। कुरान जो ये बात करता है ना, कोई नहीं जानता माँ के पेट में क्या है, वो फिजिकल उस चीज की बात नहीं कर रहा, वो उस शख्स की तकदीर का बता रहा है कुरान। क्योंकि अल्लाह ताला फरमाता है हुवल्लज़ी खलक़कुम फमिनकुम काफिरुन व मिनकुम मुमिन, वही है जो तुम्हें पैदा करता है, पैदा करने वाला एक है, लेकिन तुम में से कोई काफिर हो जाता है, कोई मोमिन हो जाता है।
सही बात है।
दुनिया का कोई अल्ट्रासाउंड आपको नहीं बता सकता कि ये जो माँ के पेट में बच्चा है ये पैदा होगा, अल्टीमेटली अपनी डेथ से पहले ये किस अकीदे के ऊपर मरेगा, ये नहीं को बता सकता।
ओ।
जो ये नॉलेज है ना, ये तो फिजिकल नॉलेज है। अल्ट्रासाउंड के जरिए आप जमीन के नीचे पानी भी बता सकते हैं, वो फिजिकल नॉलेज है। वो इस तरह कि वो वेव्स नीचे जाती हैं, रिबाउंड होती हैं। ये नहीं है कि एक बंदा ऐसे हाथ रखता है, मेरा ख्याल है इधर से तेल निकल आएगा, नहीं, कभी नहीं ऐसे तेल निकलता भाई, ऐसे कभी भी नहीं होता।
माँ के पेट में क्या है वो तो होता है ना, वो रिबाउंड करता है और उसका पूरा नक्शा आपको देखा। ये फिजिकल नॉलेज है।
सही है,
फिजिकल नॉलेज जो साइंस का इल्म है, ये ना तो इल्म गैब है और ना आप ये को कह सकते हैं कोई ऐसा कोई देव मलाई किससे कहानी वाली बात है।
ये साइंटिफिक है।
साइंटिफिक इल्म है, बिल्कुल ठीक है। मुझे बताएं, साउथ अफ्रीका में मैच हो रहा है क्रिकेट का, हम सैटेलाइट के जरिए रियल टाइम यहां देख रहे हैं। आज से 200 साल पहले का इंसान पैदा हो जाए वो तो कहेगा ये तो मुआजिज़ा हो गया है कि आठ दस हजार किलोमीटर दूर की चीज मैं इधर बैठ के देख रहा हूं, वाकई ये हो रहा है उधर। आज का इंसान कहता है यार हो रहा है, हमें पता है, फिजिकल नॉलेज है, फिजिकल सब कुछ हो रहा है। जो मजहब का मामला है, जो इल्म गैब का अंबिया के साथ ताल्लुक है, वो फिजिकल वर्ल्ड के साथ नहीं है।
हम्म।
फिजिकल वर्ल्ड में जो चीज़ें हैं जो डेफिनेट इल्म से हासिल होती हैं, जिनको हम कहते हैं हवास खमसा से, आप महसूस करके कैलकुलेशन करके, वो नॉलेज तो बिल्कुल डिटरमिन्ड नॉलेज है।
हम्म।
मुझे बताएं, कुरान की कोई आयत आपको पता हो या ना पता हो, ये हमारे फिजिकल नॉलेज ने हमें बता दिया कि पेट्रोल आग को भड़का देता है।
हम्म।
पेट्रोल तो अभी 200 साल पहले निकला है, अठारह सौ तिरपन में पहला पेंसिल्वेनिया में कुआं निकला है अमेरिकन स्टेट में।
हम्म।
उससे पहले तो दुनिया को पता ही नहीं था कि ज़मीन के अंदर तेल है। ये आपको जो अहादीस में जिस तेल का जिक्र मिलता है वो खाने वाला तेल होता था, जैतून का तेल, उसी के दिए भी जलते थे। ये जो मट्टी का तेल है और पेट्रोल है, ये तो अभी निकला है ज़मीन से, ठीक है। लेकिन अगर मैं आपको कहूं ना कि जिस तरह ये बात सच है कि सूरज मशरिक से निकलता है विद रिस्पेक्ट टू ज़मीन, वैसे तो वो निकलता नहीं है विद रिस्पेक्ट टू ज़मीन, बिल्कुल इसी तरीके से ये यूनिवर्सल ट्रूथ है कि पेट्रोल आग को भड़काता है और जितनी बार पेट्रोल को आप आग लगाएंगे वो हर दफा भड़काएगा। ये है साइंस। ये नहीं होगा कि तीन दफा भड़काए और चौथी दफा जो है ना वो आग को ठंडा कर दे, नहीं।
हम्म।
साइंस ये है कि बार बार रिपीट करें वही रिजल्ट निकलता है।
क्या बात है यार, आज की वीडियो तो बहुत ही अच्छी थी, बहुत नॉलेजेबल वीडियो थी। मतलब जो जो अ, अली मिर्जा जी कह रहे थे, हम एक एक बात से उनकी कनेक्ट कर पा रहे थे। मुझे तो ये लग रहा था कि सही बात है, मतलब वो जो भी कह रहे हैं, astrology बहुत अलग चीज़ है और साइंस बहुत अलग चीज़ है।
बिल्कुल।
पर आजकल लोगों ने दोनों को बहुत ज़्यादा अ, मिला दिया है कि साइंस और astrology एक ही जैसी होने लगी है, क्योंकि शायद बहुत ज़्यादा एप्लीकेशंस बन गई हैं astrology से रिलेटेड।
हम्म। हाँ।
आप फ़ोन में, अ, अपने लैपटॉप्स में कहीं पे भी डाउनलोड करके उसके अंदर अपनी सारी डिटेल्स डाल के जान सकते हो कि हमारे साथ आगे क्या होगा, या फिर बहुत सारी अ, जो है एप्लीकेशंस ऐसी आ गई हैं जो कि astrology पे बेस्ड हैं, तो इसलिए लोगों ने उसको मिला दिया। पर आज के जो बयान में उन्होंने, पॉडकास्ट में सॉरी, उन्होंने बहुत अच्छे से क्लियर किया कि साइंस एक डिफरेंट चीज़ है और astrology एक डिफरेंट चीज़ है। तो मुझे तो आज का बयान बहुत अच्छा लगा।
आज के बयान के अंदर बहुत सारी बातें उन्होंने क्लियर की। सबसे पहला पॉइंट जो उन्होंने astrology को लेके किया कि astrology एक अलग चीज को आप दायरे में रखें और साइंस को एक अलग रखें, क्योंकि साइंस जो है वो पूरी तरीके से प्रेडिक्शंस पर चलती है और astrology हमेशा जो है वो ज्यादातर चीजों के दावे करने लग जाते हैं कि हाँ ऐसा ही होगा या आने वाले टाइम पर तुम्हारे साथ ऐसा होने वाला है। तो I think कहीं ना कहीं साइंस का जो प्रेडिक्शन है वो दो या तीन दिन पहले का ही हो सकता है। जैसे कि उन्होंने बताया कि मुझे आज से वो एक साल बाद का मौसम बताएं कि इस डेट को कौन सा मौसम होने वाला है, तो साइंस कभी भी क्लियर नहीं कर पाएगा। तो वाकई में इन्होंने जिस तरीके से दोनों चीजों का जो फर्क है वो क्लियर किया इस पॉडकास्ट में, वो हमें सुनकर बहुत अच्छा लगा। और इनकी बातें हमेशा ही जो है वो साइंटिफिक तौर पर अगर देखा जाए ना तो बहुत अच्छी research है इनकी और बातें बहुत अच्छी होती हैं इनकी।
तो ठीक है गाइस, इसके साथ इस वीडियो को यहीं पर एंड करते हैं। होप करते हैं आपको भी पसंद आई होगी। वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक करना, चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना, कमेंट सेक्शन में जरूर बताना ये वीडियो कैसी लगी, और हम मिलेंगे एक नई वीडियो में, तब तक के लिए ओके बाय।
Okay bye.